Hello my dear friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ class tenth यूपी बोर्ड biology का एक mostimportant टॉपिक अग्नाशय। यह टॉपिक जो है वो क्लास टेंथ के biology के पार्ट में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि अग्नाशय क्या होता है, इसमें कि, इसके क्या क्या भाग होते हैं, इसमें कौन कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, सब कुछ। तो मैं ये सारा कुछ एक ही वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ, तो आप सभी मेरी ये वीडियो पूरी देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अग्नाशय। अग्नाशय एक पत्ती की तरह चपटी, कोमल तथा गुलाबी रंग की ग्रंथि है जो ग्रहणी की सी के आकार की दोनों भुजाओं के मध्य स्थित होती है। कि मतलब जो अग्नाशय होता है वो एक पत्ती की तरह चपटी, कोमल और गुलाबी रंग की, मतलब कि पिंक कलर की एक ग्रंथि होती है जो ग्रहणी के सी के आकार की, मतलब ग्रहणी में जो नीचे सी लगा होता है तो ग्रहणी के सी के आकार की दोनों भुजाओं के मध्य स्थित होती है। यह एक मिश्रित ग्रंथि है। जो अग्नाशय, ये भी क्वेश्चन बनता है कि मिश्रित ग्रंथि कौन सी होती है, तो अग्नाशय जो होती है वो एक मिश्रित ग्रंथि होती है क्योंकि इसमें बहिस्रावी तथा अंतःस्रावी दो भाग होते हैं, क्योंकि अग्नाशय में बहिस्रावी ग्रंथि भी होती है और अंतःस्रावी ग्रंथि भी होते हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं। अग्नाशय के बहिस्रावी भाग द्वारा अग्नाशयी रस निकलता है। अग्नाशय में जो बहिस्रावी भाग होता है वहाँ से अग्नाशयी रस निकलता है। इस रस के मुख्यतः तीन प्रमुख एंजाइम पाए जाते हैं। उनके ये जो रस है इसमें मुख्यतः तीन प्रमुख एंजाइम पाए जाते हैं, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। मतलब कि कौन कौन से तीन पाए जाते हैं, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। तो आप इन तीनों एंजाइम को लर्न कर लीजिएगा। अब मैं इसके बारे में भी बताऊंगी। एमाइलेज, जो एमाइलेज होता है एंजाइम, वो क्या होता है, यह मंड तथा ग्लाइकोजन को माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। एमाइलेज का कार्य होता है कि जब कोई भी भोज्य पदार्थ अग्नाशय से गुजरता है तो वह मंड युक्त और ग्लाइकोजन युक्त भोज्य पदार्थ को, जो जिस भी भोज्य पदार्थ में मंड और ग्लाइकोजन होता है उसको माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। तो चलिए इसके बाद देख लेते हैं लाइपेज। जो लाइपेज होता है यह वसा को वसा अम्लों तथा ग्लिसरॉल में परिवर्तित कर देता है। जो लाइपेज होता है वो वसा को वसा अम्लों तथा ग्लिसरॉल में परिवर्तित कर देता है। तो I hope आपको ये सब समझ में आ रहा होगा। तो चलिए हम आगे देखते हैं ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन का जो कार्य होता है वो होता है यह शेष प्रोटीन भाग का पाचन करता है। मतलब कि एमाइलेज और ट्रिप्सिन लाइपेज में उस, इसका पाचन होने के बाद जो प्रोटीन बचता है ट्रिप्सिन उसका पाचन करता है, अर्थात पेप्टॉन को अमीनो अम्ल में बदल देता है। अर्थात जो ट्रिप्सिन होता है वो पेप्टॉन को अमीनो अम्ल में बदल देता है। तो इसके बाद हम लोग अग्नाशय के बारे में थोड़ा सा और देखेंगे। अग्नाशय में अंतःस्रावी ग्रंथि भाग में विशेष विशेष प्रकार की कोशिकाओं का समूह पाया जाता है। कि जो अग्नाशय होता है उसके अंतःस्रावी ग्रंथि में विशेष प्रकार का समूह पाया जाता है जिसे लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहते हैं। ये क्वेश्चन आपका बनता है कि लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहाँ पाई जाती हैं, तो लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं अग्नाशय में अंतःस्रावी ग्रंथि में पाई जाती हैं।
तो चलिए आगे देख लेते हैं। इनमें इंसुलिन तथा ग्लूकेगॉन हार्मोन स्रावित होते हैं। ये जो लैंगरहैंस की द्वीपिकाएँ हैं, इसमें इंसुलिन और ग्लूकेगॉन हार्मोन्स का स्रावण होता है। इसके बाद आगे देख लेते हैं, जो रुधिर में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण करते हैं। ये जो इंसुलिन और ग्लूकेगॉन होते हैं हार्मोन्स, ये रुधिर के अंदर शर्करा की मात्रा मतलब कि शक्कर की मात्रा का नियंत्रण करते हैं। तो देख लेते हैं, इंसुलिन हार्मोन के कम स्रावण से मधुमेह रोग हो जाता है। जी हाँ, जो इंसुलिन हार्मोन होता है इसके कम स्रावण से, मतलब कि अगर जो यह मनुष्य के शरीर में कम होता है तो उसे मधुमेह रोग, मधुमेह रोग मतलब कि शुगर, डायबिटीज़ हो जाती है। इसलिए जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उन्हें तीन तीन या फिर चार चार दिन के बाद इंसुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। इस रोग में रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, मतलब कि जब ये रोग हो जाता है, इंसुलिन की कमी हो जाती है, तब जो हमारा खून होता है, हमारा रक्त होता है, उसमें ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है। तो आई होप आपको अग्नाशय के बारे में समझ में आ गया होगा। आप अगर जो इस टाइप से पूरा अपना अग्नाशय का पूरा डिटेल में लिखें अपने एग्ज़ाम में तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर जो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। Thank you.